आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि आखिर कैसे पता करें कि हमें डीयू में कौन सा कॉलेज मिलेगा। So hello everyone, welcome to knowducation. Guys, आप लोगों का सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला सवाल यही है कि मेरे इतने परसेंट मार्क्स आए हैं, मेरी कैटेगरी ये है और मेरे को इस कोर्स में एडमिशन लेना है, तो मुझे डीयू का कौन सा कॉलेज मिल सकता है। दोस्तों, मैं जानती हूँ कि आप सब लोग इस टाइम बहुत ज़्यादा वरीड हैं, आपको श्योरिटी नहीं है कि आपको कौन सा कॉलेज मिलने वाला है और ऐसे टाइम पर आपको एक रिप्लाई चाहिए मुझसे या किसी भी ऐसे व्यक्ति से जो डीयू के बारे में एक्सपीरियंस्ड हो और आपकी हेल्प कर सके। तो दोस्तों, आपको अब इस रिप्लाई के लिए वेट नहीं करना पड़ेगा। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आप खुद कैसे पता कर सकते हैं कि आपके इतने परसेंट मार्क्स में क्या आपको आपका पसंदीदा कॉलेज मिल रहा है और अगर कॉलेज नहीं मिल रहा है तो कौन सा कॉलेज डीयू का आपको मिलेगा उतने मार्क्स में। तो दोस्तों, इस चीज़ को समझाने के लिए हम एक एग्जाम्पल की मदद लेंगे। मान लीजिए आपके ट्वेल्थ क्लास में बेस्ट फोर में 97% आए हैं और आपको delhi university में बीकॉम ऑनर्स कोर्स करना है। तो सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि delhi university के कौन-कौन से colleges BCom honours course offer करते हैं। आपने जब ये चेक कर लिया तो उसके बाद आपको कैसे पता करना है कि 97% पर आपको कौन-कौन सा कॉलेज मिलेगा। तो इसका बहुत ही सिंपल तरीका है दोस्तों, आपको लास्ट टू इयर्स की कट ऑफ्स को अच्छे से चेक करना है और उन कट ऑफ्स में ये देखना है कि ऐसा कौन-कौन सा कॉलेज है जिसकी कट ऑफ 97% या उससे कम गई हो। तो जब आप ऐसा देखेंगे, अगर हम यहाँ पे एक एग्जांपल लेते हैं तो आप देख सकते हैं कि A N D C, A R S G, इन सभी कॉलेजेस की जो कट ऑफ लिस्ट है, लास्ट कट ऑफ, वो 97% से कम है। तो दोस्तों, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि बहुत हाई चांसेस हैं कि आपको इन कॉलेजेस में एडमिशन मिल जाएगा। कट ऑफ चेक करते समय ये ज़रूर ध्यान रखें कि आप लास्ट कट ऑफ चेक कर रहे हो, क्योंकि दोस्तों कभी-कभी ऐसा भी होता है कि फर्स्ट कट ऑफ काफ़ी हाई होती है और उसके बाद second, third, fifth cut off तक वो कॉलेज अपनी कट ऑफ थोड़ी सी परसेंटेज थोड़ी सी कम कर देता है। तो आपको हमेशा लास्ट वाली कट ऑफ जो है वही चेक करनी है। और कट ऑफ आपको दोनों ईयर की ज़रूर चेक करनी है, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है दोस्तों, किसी एक साल में कोई एक कॉलेज काफ़ी हाई कट ऑफ रख देता है तो दूसरे साल में उसकी कट ऑफ गिर जाती है। तो इसलिए मैंने आपको कहा है कि आप 2019 एंड 2018 दोनों ईयर्स की कट ऑफ अच्छे से चेक करिए, उन कॉलेजेस की एक लिस्ट बनाइए जिन कॉलेजेस में आपके बेस्ट फोर के मार्क्स से कम की कट ऑफ गई है। और फिर अब आपको क्या करना है, आपको इस बात का भी थोड़ा सा ध्यान रखना है कि इस बार delhi university की एक्सपेक्टेड कट ऑफ 0.5% या फिर शायद 1% से भी बढ़ सकती है। ऐसा इसलिए है दोस्तों क्योंकि इस बार ट्वेल्थ में काफ़ी बच्चों ने 90 प्लस स्कोर किया है। इसके लिए delhi university कट ऑफ्स को बढ़ाएगी ही, क्योंकि सीट्स तो लिमिटेड हैं और बच्चे बहुत ज़्यादा हैं। कट ऑफ क्यों बढ़ेगी इसके ऊपर भी दोस्तों मैंने एक पूरी एक्सप्लेनेटरी वीडियो बनाई हुई है, तो अगर आप चाहते हैं तो वो वीडियो देख सकते हैं। तो दोस्तों, अब जो आपने लिस्ट बनाई थी जिनमें आपके बेस्ट फोर के मार्क्स से कम मार्क्स आए हुए थे उन कॉलेजेस की, अब आपको क्या करना है, जैसे कि मैंने पहले भी कहा, उन कॉलेजेस की परसेंटेज में पॉइंट फाइव या वन परसेंट से कट ऑफ को बढ़ा देना है। फॉर एग्जाम्पल आपने A R S G college का देखा जिसकी लास्ट ईयर कट ऑफ मान लीजिए बीकॉम ऑनर्स के लिए गई थी 96%। अब आपको क्या करना है, आपको इसमें पॉइंट फाइव परसेंट बढ़ा देना है, यानी कि अब ये टोटल हो गया है 96.5%। तो दोस्तों इसका मतलब है आपको अभी भी इस कॉलेज में एडमिशन मिल रहा है, क्योंकि हमने अपने एग्जाम्पल में कहा था कि आपके 97% मार्क्स आए हैं। उसी तरह कोई और कॉलेज ले लेते हैं। मान लीजिए दोस्तों किसी और कॉलेज का एग्जाम्पल लेते हैं। इस कॉलेज की लास्ट ईयर की कट ऑफ थी 97% और अब आपने क्योंकि पॉइंट फाइव ऐड करना है तो ये कट ऑफ हो जाएगी 97.5%। तो दोस्तों आपको इस कॉलेज में एडमिशन नहीं मिल पाएगा क्योंकि आपके मार्क्स हैं 97% एंड कॉलेज की कट ऑफ है 97.5%। तो ये एक छोटा सा एग्जाम्पल था जिसके ज़रिए मैं आपको ये समझाना चाहती हूँ कि आप खुद कैसे पता कर सकते हैं कि आपको किन कॉलेजेस में एडमिशन मिल सकता है। ये ज़रूरी नहीं है दोस्तों कि मैंने पॉइंट फाइव परसेंट कहा है, इसका मतलब पॉइंट फाइव परसेंट से ही कट ऑफ बढ़ेगी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये मैंने सिर्फ एक समझाने का तरीका बताया है। आप खुद जान सकते हैं इस तरीके से कि आपको किन किन कॉलेजेस में एडमिशन मिलेगा। आपको किसी से पूछने की अब कोई ज़रूरत नहीं है। आप डीयू की वेबसाइट पर जाइए, वहाँ से लास्ट ईयर की कट ऑफ डाउनलोड कीजिए 2019 एंड 2018 की, उनको अच्छे से चेक कीजिए और अपने सारे सवालों के जवाब पाइए। तो दोस्तों ये वीडियो मैंने सिर्फ इसलिए ही बनाई थी क्योंकि आप लोग यही कमेंट कर रहे थे कि हमें कौन सा कॉलेज मिल सकता है। आई होप अब इस वीडियो से आपकी काफ़ी सारी क्वेरीज का आंसर आपको मिल गया है। लेकिन स्टिल अगर आपका कोई भी डाउट है तो एज यू नो आप लोग मुझसे इंस्टाग्राम पर जुड़कर अपने डाउट पूछ सकते हैं। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। और ऐसी ही और वीडियोज़ देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर दें।